कि लास्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग कुश्चन नमर फोर में पहुंचे दे हमारा चेप्टर एवैल्यूएशन ऑफ शेयर्स और मैं आप लोगों को फॉर्मेट बता रहा था कि पहले हमेशा पूरा ब्लैंक फॉर्मेट बना लेना चाहिए तो पूरा ब्लैंक फॉर्मे में लुग एज़न से स्टार्ट करते हैं यह कुश्चन नमबर फोर है हमारा वैलिएशन ऑफ शेयर्स तो पहले मैं एज़न से स्टार्ट करूंगा अगर कुश्चन नमबर कभी किसी एडिशन में चेंज हो जाता है तो कंपणी का नाम देखना सोना लिमिटेड और पहली तो यह लिखा हुए मैंने सोना लिमिटेड और यह आंसर फोर अगे अब सबसे पहले एजस्मेंट में लिखा हुए ऑन 31 मार्श 2012 दा स्टॉक वाज्यूद एट रूपीस प्रिवन जिए नहीं की देख लेट बैलें जीट आएंसर थरीवन स्टॉन टाउजन टॉजन तीक यह दिखना कि रिए्ट की डेट टेट क्या है थरीवन मार्श 2012 है के पारे माश्रान त्ले और टॉजन टॉजन टैन्ट स्टॉक रूपीस दाउजन यह श्टॉक की न्यू व पहले मेंतोड का पहला स्टेप गोड़व इसमें हम लोग स्टॉक लेखेंगे और यहां पर अमाउंट के कॉलम में लेखेंगे 3,50000, ठीक है, आगे, ऊपर जो old balance sheet में stock दिया हुआ है, यह 4 lakh, यह हमारे काम का नहीं है, क्यों काम का नहीं है, क्योंकि stock की market value अगर दी हुई है, अगर stock की market value दी हुई है, 3,50000, यह वाली, तो old value हमारे काम की नहीं है, आगे, फिर लिखा हुआ है, goodwill is valued at to be 75,000, यह goodwill की new value दी हुई है, 75,000, अब अगर goodwill की new value दी हुई है, तो मैंने बहुत इसके rules बताया, आप लोगों को, कि अगर goodwill की new value दी हुई है, 75,000, तो यह first method के step 6 में आएगा, यह first method का step 6, goodwill की market value दी हुई है, 75,000, इसके बारे में मैंने आपको last video lecture में बहुत कुछ बताया, कि अगर goodwill की market value दी हुई है, तो step number 2, 3, 4, 5, first method में step number 2, 3, 4, 5 नहीं होगा, क्योंकि goodwill की market value दी हुई है, तो मैंने format बनाया था step number 2, 3, 4, 5 इसको blank रहने दो चलेगा, step number 2, 3, 4, 5 में हम लोग कुछ भी, कोई भी amount नहीं लिखेंगे, उसको blank रहने दो चलेगा, या नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, इस method, इस question में, क्योंकि goodwill की new value दी हुई है, तो step number 1, 6, 7 होगा, 2, 3, 4, 5 नहीं होगा, अगे, अब हम लोग पहुँचे, यहाँ पर, the net profit for the 3 years were, 2009-10, 10-11, 11-12, यह जो आखरी वाला साल होना चाहिए, 2011-12, यह जो last-last वाला आखरी वाला साल होना चाहिए, यह वही साल होना चाहिए, जो balance sheet की date है, balance sheet की date हमारी यह है, 31-3-2012, यह profit है तीन साल का, 95,000, 65,000 और 1, 10,000, numbers याद करना, 95, 65, 110, अब first method में तो हम लोगों को average profit वाला जो step होता है, यह, average profit for goodwill, यह हमको करना नहीं है, ठीक है, तो इसको blank छोड़ देने, अब second method होता है, market value method, market value method में, step one होता है, average profit for shares, यह market value method में, पहला step होता है, average profit for shares, इसमें मैं profit लिख देता हूँ, तीन साल का, 95,000, 65,000, 1,10,000, यह तीन साल का profit लिखा, यह जो आखरी वाला साल है, यह 2011-12 है, इसके उपर है 2010-11, और इसके उपर है 2009-10, ठीक है, अब यह जो year होना चाहिए 2011-12, सबसे नीचे बोलो, आखरी बोलो, एकदम last बोलो, जो भी आखरी वाला साल होना चाहिए, यह वही साल होना चाहिए जो balance sheet वाला साल है, जो balance sheet की date है, तो यह 1,10,000 balance sheet वाला year होना चाहिए, ठीक है, आगे, adjustments मेरे हिसाब से इस question में नहीं है, पर फिर भी मैंने इसको second method के step 1A में मैंने लिख दिया, बाद में देखेंगे, इसमें adjustments है कि नहीं, तो अभी तक मैंने आप लोगों को इतना बताया, कि stock 350,000 मैंने लिख दिया, पहले method के पहले step में, अब आप लोगों को फाइदा पता चलेगा, कि सारे steps पहले से लिख दे, उसका क्या फाइदा है, सारे steps पहले से लिख, format पहले से बना देना चाहिए, आदा आदा page method के first step में मैंने लिख दिया, fail cover of which 20% was placed to reserve, this proportion being considered reasonable in the industry in which company is engaged, मदब 20% जो है, profit का 20% हम लोग general reserve में transfer करेंगे, अब general reserve आपको अगर यादो, TGD, एक format आता है, specimen of profit, TGD, उसमें जो G होता है, वो general reserve होता है, मतलब second method का, second method का step 1C, मेरे को कहते है, format याद है, ऐसे आपको याद करना पड़ेगा, second method का, यह second method है, देखो, यह second method है, second method का step 1C, second method का step 1C, जो होता है, इसमें होता है, amount transfer to general reserve, और जो यहाँ पर profit after tax आएगा, इसका 20 percentage हम लोग general reserve में transfer करेंगे, तो मैं यहाँ पर फिलाल लिख देदाँ 20%, amount obviously बाद में आएगी, amount यहाँ पर amount आएगी, उसका 20% में बाद में solve करूंगा, वापस question में जाते हैं, यह question में आगे हम लोग, यहाँ पर लिखा हुआ है, आगे, and where a fair investment return may be taken as 12%, यह जो 12% है, यह expected rate of return है, यह जो 12% है, यह expected rate of return है, तो वैसे यह 12% दो जगा पर काम आता है, सुनते रहें न, 12% expected rate of return, वैसे यह काम आता है, first method के second step में, first method के second step में, यहाँ पर 12% काम आता है, यहाँ पर, इस question में, यह वाला step करना ही नहीं है, यह expected profit वाला step, इस question में करना ही नहीं है, इसलिए इस step को छोड़ देते हैं, यह सारे steps, 2, 3, 4, 5 नहीं करने हैं, second method में, एक जगा पर, यह 12% काम आता है, तो second method इस जा रहा हूं है, second method में, जब हम लोग यह rate of dividend solve करते हैं, second method में, जब हम लोग यह rate of dividend solve करेंगे, sorry, rate of dividend नहीं, second method में, जब हम लोग यह market value solve करते हैं, तो market value per equity share, equal to rate of dividend, multiply by paid up value per equity share, upon expected rate of return, तो यह expected rate of return है, यह second method के step 3 में divide होगा, 12%, 12 percentage में दे सिर्फ 12 लिखना, percentage नहीं लिखना, सिर्फ 12 लिखना, percentage नहीं लिखना, यह हमारा second method का step 3, तो format यहाद होगा, format लिखा हुआ होगा, तो अपने आप आपको expected rate कहां कहां भी कहां माता है, पता चल जाएगा, first method में step 2, और second method में step 3, यहाँ पे expected rate of return डिवाइड होगा, ठीक है, next, फिर question में जाते हैं, देखते हैं, question में और क्या दिया हुआ, question में लिखा हुआ है, find the value of companies share by net asset method, मनदब first method, and yield method, मनदब second method, adjustments हमारी सारी complete होगई, अब old benefit, old benefit में देखेंगे क्या-क्या लेना है, क्या-क्या नहीं लेना है, यह सब हम लोगों को first method के first step में काम आएगा, capital employed for goodwill, देखो, goodwill की old value 1 lakh, कभी भी किसी भी chapter में, जिंदगी बर, जिंदगी बर कोई भी chapter हो, goodwill की old value हमारे काम की नहीं है, ठीक है, तो goodwill को छोड़ दो, land and building 2 lakh, यह हमारे काम का है, land and building 2 lakh, land and building 2 lakh, यह हमारे काम के, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे, land and building 2 lakh, यह capital employed for goodwill में आएगा, next, और क्या दियावाँ, asset side पे, old goodwill नहीं लेना है, land and building 2 lakh मैंने लिख दिया, अगर liability side पे, land and building का depreciation fund हो, तो land and building में से, इस 2 lakh में दे, minus कर देना, अगर depreciation fund हो, तो इस 2 lakh में दे, minus कर देना, okay, next है, investments, market value 2 lakh 40,000, और यह जो 2 lakh 75,000, यह book value है, अभी investments में problem क्या है, इसमें बताय हुआ नहीं है, कि यह trading है, कि non trading है, यह सबसे बड़ा problem है, इसमें बताय हुआ नहीं है, कि यह trading है कि non trading है, तो अगर सुनना मैंने, इससे पहले वाले chapter में बताय है, अगर investments में बताय हुआ नहीं है, कि trading investment है कि non trading investment है, तो rule क्या होता है, यहां पर आगे percentage दिया हुआ कि नहीं, अगर यहां पर percentage दिया हुआ 10 या 12 या 8 परसंट, investments का rate of interest दिया हुआ हुआ, तो वो non trading होता है, investments का rate of interest दिया हुआ तो non trading होता है, और rate of interest नहीं दिया हुआ, तो trading होता है, ठीक है तो यह side rule करके लिख देना investments का theory वाले बेजित में लिख देना मैंने valuation of goodwill में बताया है अगर percentage given हो तो वो non trading investments होता है अगर percentage given हो तो non trading investments होता है मतलब सिर्फ investment लिखा हुआ है investments of subsidiary company नहीं बताया हुआ है investments of provident fund ऐसा नहीं बताया हुआ है कोई fund का है कि वो सब कुछ भी बताया हुआ नहीं है सिर्फ investment लिखा हुआ है तो percentage given हो तो non trading investment और percentage not given हो percentage not given हो तो trading investment तो यह जो यह जो हमारा 2 lakh 40,000 है market value यह 2 lakh 40,000 पहली बत तो market value हमारे काम का है यह 275 है book value है 275 हमारे काम का नहीं है यह 2 lakh 40,000 market value काम का है और यह trading investment है अब trading investment का market value trading investment का market value पहले method के step 6 में आता है 2 lakh 40,000 first method step 6 first method के step 6 में आएगा non trading investments market value यह यहां पहले आएगा 2 lakh 40,000 2 lakh 40,000 ठीक है आगे first method के step 6 में चलो आगे बढ़ते हैं फिर आगे stock stock तो हमने लिख दिया इसकी market value दिवी थी 3 lakh 50,000 वो हमने लिख दिया data's और cash लेंगे पहले method के पहले step में 3 lakh और 75,000 data's और cash 3 lakh और 75,000 यहां पहर data's लेते हैं assets में cash balance भी लेते हैं assets में 3 lakh और 75,000 इसके बाद liability type पे equity share capital यह liabilities में नहीं लेते हैं general reserve यह भी liabilities में नहीं लेते हैं profit and loss account यह भी liabilities में नहीं लेते हैं 5% debentures 1 lakh यह liabilities में लेंगे 5% debentures 1 lakh लेकिंगे liabilities में पहले step में liabilities में 5% debentures 1 lakh less liabilities में 5% debentures 1 lakh कि यह liabilities में आएगा, आगे, इसके बाद आप लोगों को creditors दिया हुए, creditors liabilities में लेते हैं, workers saving fund दिया हुए, workers saving fund भी liabilities में लेते हैं, उसके बाद workers profit sharing fund दिया हुए, workers profit sharing fund ये भी liabilities में लेते हैं, workers saving fund भी लेंगे, profit sharing fund भी लेंगे, creditors भी लेंगे, ठीक है 5 lakh 1 lakh और 75,000 तीन हो लेंगे 5 lakh 1 lakh और 75,000 5 lakh 1 lakh 75,000 यह creditors है यह workers saving fund है और यह workers profit sharing fund है workers profit sharing fund ठीक है तो मैंने old balance sheet की भी सारी चीनें complete कर दी और adjustment भी complete कर दी old balance sheet भी सारा देख लिया question में दे और adjustment भी देख लिया अभी हम लोगों को पूरा question खुदी balance करना है और खुदी balance करने में काफी time लगता है सुनना ध्यान से कि सुनते रहूं कि सबसे पहले पहले method का step 1 अब पहले method का जो step 1 है इसमें assets का total फर्स्ट मैंथर का फर्स्ट इसमें assets का जो total है वो देखते हैं कितना है इक्वल टू सम्प्रॉम 350 तो 75,000 3,50,000 से लेकर 75,000 तक total है 9,25,000 यह assets का total अब उसी तरीके से liabilities का total तो liabilities का total है 7,75,000 assets का total है 9,25,000 liabilities का total है 7,75,000 और आगे पढ़ते हैं अब यहां पर assets minus liabilities कर देंगे assets में दे liabilities minus कर देंगे तो हमारा capital employed for goodwill आ जाएगा इसको बोलेंगे capital employed for goodwill step 1 का answer capital employed for goodwill तो 925-775,000 हमारा capital employed for goodwill आ गया 1,50,000 यह हमारा step 1 का answer 1,50,000 ठीक है अभी जो 1,50,000 है अभी step 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5 हमारे काम का नहीं है अभी हम सिर्दा step 6 में जाएंगे उसमें यह 1,50,000 को लेके जाएंगे capital employed for goodwill अब मैं सिर्दा market value 75,000 हम पहले से लिख चुकें goodwill के market value हम पहले से लिख चुकें non trading investments हम पहले से लिख चुकें फिर हमको चाहिए uncalled amount on all types of equity shares तो मैं यह चेक करूँगा ऊपर एक statement मैंने बनाई है जो पहली-पहली statement मनाई है first method से भी उपर उसमें मैं जाके देखूँगा कि uncalled amount कितना है step 6 पे बहुंच गए हम लोग सीधा 1 के बाद सीधा 6 किया अब uncalled amount per share यह first method के भी उपर हम लोगों ने यह statement मनाई है और यह statement हमेशा बनाना हर question में uncalled amount total uncalled amount zero है यह वाला यह step 6 में fourth amount होती है यह जो zero है तो uncalled amount है zero आगे यह याद अखना 30,000 shares of 10 each अभी से लेकर हर step में यह काम आएगा 30,000 shares of 10 each यह face value है उसमें 30,000 shares of 10 यह paid up capital है और 30,000 shares multiply by zero यह uncalled amount है यह number से याद करना अभी से लेकर हर step में काम आएंगे next अब मैं पहुंचा step 6 में fourth amount step 6 में जो fourth amount थी uncalled amount on all types of equity shares तो इस question में uncalled amount zero है uncalled amount zero है अब मैं इन सब का total करूंगा तो equal to sum इन चारो amounts का मैं total करूंगा और यहा तक ना हमेशा step 6 में चार ही amounts आती है यह आगया हमारा 4,56,000 यह आगया हमारा answer 4,56,000 4,65,000 यह जो 4,65,000 आया यह हमारा capital employed for shares आ गया 4,65,000 यह हमको आगे बहुत काम आने वाला है 4,65,000 अब यह जो 4,65,000 आया capital employed for shares इसको step 7 में लेके जाएंगे और मैं यह बता है आप लोगों को last lecture में कि इस question में step 7A होगा क्यों 7A होगा क्योंकि यहां पर सिर्फ एक ही type का equity share दिया हुए ठीक है अब यह जो 4,65,000 आया हम यह step 7A में numerator में हैगा यहां पर capital employed for shares में तो step 7 का नाम होता है book value per equity share step 7 का नाम होता है book value per equity share इसका formula होता है capital employed for shares जो हमारा 4,65,000 आया capital employed for shares 4,65,000 divided by total number of equity shares तो इस question में total number of equity shares थे 30,000 अभी अभी मैंने आपको उपर statement दिखाए minus uncalled amount per share तो इस question में uncalled amount per share है 0 rupees ठीक है जो भी uncalled amount हो per share वो आपको minus कर देना है यह 0 rupees uncalled amount per share minus कर देना है तो capital employed for shares मदब step 6 का answer 4,65,000 divided by total number of equity shares 30,000 minus uncalled amount तो यहां पर आएगा equal to पहले divide कर दें 4,65,000 divided by 30,000 तो यहां पर आजाएगा 4,65,000 divided by 30,000 तो यहां पर आजाएगा equal to 4,65,000 divided by 30,000 यह आजाएगा minus uncalled amount per share और वो uncalled amount per share है 0 तो 16 minus 0 इस 16 rupees 16 rupees ही है हमारा book value per equity share आगे है मतलब first method हमारा complete हो गे है ठीक है अब second method second method market value method इसमें step 1A adjustments यहां पर क्या बहुत सारे expenses और incomes जो लिखना बागी है वो सब आते है वो इस question में है नहीं तो expenses अगर लिखना बागी है इंकम अगर लिखना बागी है तो वो सब minus plus करके एक बागीन कोछी एज़ेश्मेंंस है इसको यहां प्रोफिट का कॉलम् मतलब किया यह हों गया हमारा प्रॉफिट का कॉलम् मतलब हैं अब यहां पर हम लोग प्रॉफिट का का trend देखेंगे हम लोग profit का trend देखेंगे कि profit का trend increasing है decreasing है कि fluctuating है यहां पर जो profit का trend है 95 65 110 मतब पहले 95 से 65 हो गया तो कम हो गया फिर 65 से 110 मतब बढ़ गया तो पहले कम हुआ फिर बढ़ा तो profit का trend गया है fluctuating trend यहां पर मैं profit के बाजू में लिख देता हूँ equal to fluctuating trend तो जब profit का fluctuating trend होता है तब हम simple average करते हैं simple average में हम यह तीनों साल का total कर लेंगे पहले 95 65 और 110 तो इन सब का total आता है तो लेक 70,000 यह हो गया total profit of 3 years तो लेक 70,000 अब यह total profit of 3 years आ गया total profit of 3 years आ गया तो लेक 70,000 अब क्या करेंगे यह 2 लेक 70,000 को divided by 3 कर देंगे तो हमारा simple average profit आ जाएगा इस question में simple average आ जाएगा क्योंकि profit का trend fluctuating है तो जब fluctuating trend होता है तब हम लोग simple average profit fine करते हैं और simple average profit कैसे fine करते हैं simple average का formula होता है simple average profit profit equal to equal to total profit of n years upon n total profit of n years upon n यह simple average का formula होता है तो total profit of n years कितना है तो total profit of n years है 2,70,000 मलब तीन साल का total divided by obviously 3 simple average जदे बच्मन में करते दें तो तो हमारा simple average profit आ जाएगा 90,000 रुपीस यह हमारा simple average सबसे बहले हम लोगों को टेक्स माइनस करना है इस पूरे कुशन में कहीं पे भी टेक्स शब्द नहीं दिया हुआ कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा हुआ भी बेफोर्टेक्स आफ्टर टेक्स Diesel या में पे नोट करके लिखत देना है इस आइड रूल करके लिख देना बाद में थेयरी वाले पेजिस में लिख देना है मैंने टेक 0 क्यूं लिखा अब लोग बाद में थेयरी वाले पेजिस में लिखना if in the if in the full question x word is not given and x should be taken as 0 पूरे question में नहीं पे एक से शब्दी नहीं है कि आपको text लेना है जीव दूसरा रूल बता हूं यह साइड रूल फर्स्ट हो गया है अगर टेक्स शब्द दिया हुआ हो कि दूसरा रूल अगर टेक्स शब्द दिया हुआ और percentage नहीं दिया हो तो आपको percentage अजियों करना है 50 परसंट ठीक है इफ एक्स वर्ड इस इफ एक्स वर्ड इस गिवन बट परसंटेज मदब रेट इस नॉट गिवन एंवी शुद अजूम प्रसंडेज वव झाल इस 50%, तो अगर टैक क्स देज हुआ नहीं दिया हो तो टैक्स दे सीड ले vocês और एग्स देत दिया वग्या हो तो आपको परसंडेज गाल उफ 50% यह theory वाले pages में लिख लेना आगे इस question में हमारा tax होगा 0 तो 90,000-0 बागी बचा 90,000 90,000-0 बागी profit after tax आएगा हमारा 90,000 ठीक है अब यह जो profit after tax आएगा 90,000 इस 90,000 पे 20% generalism निकालेंगे 90,000 का 20% अब obviously 90,000 का 20% 90,000 का 20% कितना होता है अठारा 1000 होता है 90,000 multiply by 20 divide by 100 तो यह होता है 18,000 तो 18,000 आजाएगा हमारा amount transfer to generalism यह 18,000 minus कर देंगे amount transfer to generalism ठीक है तो बागी कितना आएगा तो 90,000-18 बागी आएगा 72,000 बागी आएगा 72,000 इसके बाद preferential dividend इस question में इस 72,000 का कोई नाम नहीं है मैंने यह आपे सामने कोई नाम नहीं लिखा है लिखने की जरूरत नहीं है preferential dividend इस question में old balance sheet में preferential capital है ही नहीं तो preferential dividend होगा 0 क्योंकि preferential capital दिया होगा ही नहीं है तो preferential dividend 0 होगा अब 72 minus 0 बागी बचेगा 72,000 72 minus 0 बागी बचेगा 72,000 यह हमारा average profit for shares 72,000 अभी clearly दिखाई देगा सब कुछ अगे अब यह जो average profit for shares आ गया हमारा 72,000 यह step one का answer यह step two के numerator में आता है step one का answer step two के numerator में आएगा average profit for shares यह आया हमारा 72,000 average profit for shares 72,000 अब इसको multiply by 100 कर देंगे इसको multiply by सबसे पहले face value नहीं पहला column face value था दूसरा column paid up था तो paid up capital था 30,000 multiply by 10 यहां पर हमारा rate of dividend आ जाएगा तो rate of इसको percentage बोलते है 24 परसंट अब यह जो rate of dividend आया 24 परसंट इसमें से भी लिखना है परसंटेज बट परसंटेज को दो मिनिट के लिए बूल जाव यहां पर लिखना परसंटेज लेकिन step 3 में percentage नहीं लिखना यह जो 24 आया step 2 का अंसर यह जो 24 आया step 2 का अंसर यह step 3 के निउमरेटिक में आयेगा rate of dividend कितना 24 परसंट 24 परसंट में आपको स्रिफ 24 लिखना है ठीक है फिर multiply by paid up value per share अब आपको अगर यहां दो तो paid up value per share हमारा 10 रुपीस था paid up value per share face value भी 10 था और paid up भी 10 था तो जो paid up था 10 वो चाहिए paid up value 10 रुपीस per share अब हम लोग simply इसको multiply divide करेंगे तो हमारा answer आजाएगा simple है बहुत अभी तो 24 multiply by 10 divided by 12 24 multiply by 10 divided by 12 तो यह जाएगा 20 रुपीस यह 20 रुपीस रुपीस रुआया यह हमारा market value per share market value रुपीस और book value कितना था तो step third method भी हो जाएगा यह first method का answer था book value 16 रुपे था book value per equity share यह था 16 रुपीस book value per equity share 16 रुपीस था plus market value market value market value हमारा आया 20 रुपी यह वाला बंदा पर्स मेथड का answer 16 रुपे था second method का answer 20 रुपे था इन्होंनों को plus करके divided by 2 कर दें 16 plus 20 upon 2 अब 16 plus 20 upon 2 तो हमारा ने स्वेंटी पॉइंटी पॉइंटीन पॉइंट सेंट रुपीस पर शेयर यह मारा आंसर है फेर वेलवेंटी पूछा यह था पर fair value मैंने solve कर दिया 17.75 रुपीस गलती है मेरी 16 ब्लस 20 डिवाइट बै टू ओके यहां पर कहीं पर गलती लग रहे है मेरेको यह 20 सही है यह 16 सही है book value में method में शायद कोई गलती हो check कर ले दें book value method में टेक्स्ट्बुक वालों का 15.5 आ रहे है तो शायद मेरा डिवीदेन में कोई गलती हो यहां पर कंप्यूटर ने अप्रॉक्सिमेट कर दिया था कंप्यूटर ने क्या किया था वैथे 4,65,000 divided by 30,000 15.5 होता है पर कंप्यूटर को जब आ वैथे decimals कम कर दो तो कंप्यूटर के क्या कर देता है 15.5 को 16 कर देता है इसलिए कंप्यूटर की गलती थी मेरी गलती नहीं थी अप्रॉक्सिमेट लिखा हुआ था 15.5 के जगा 16 लिखा हुआ था आपको ऐसा नहीं करना है आपको दो देसीमल दग आंसर लिखना है आप 16 नहीं लिखोगे आप 15.5 लिखोगे 15.5 15.5 अब आंसर जाके चेक करें सेकंड मेथड का और थर्ड मेथड का थर्ड मेथड का थर्ड मेथड हाँ ये 16 नहीं है इसको decimal places बढ़ाएंगे तो 15.5 है अब आप करके देखोगे कैल्सी पे 15.5 प्लस 20 डिवाइट वैट तो 17.7 आएगा मेरी कोई गलती नहीं है कंप्यूर की गलती है यहां पे 15.5 सही आंसर है 16 नहीं लिखना 15.5 लिखना ठीक है और अगर आप यहां पे जाके देखोगे ये टेक्स्ट्बुक की इमेज है ये टेक्स्ट्बुक की इमेज है इसमें मेरी गलती नहीं थी कंप्यूर की गलती थी कंप्यूर नहीं यहां पे 16 लिखा था जो की गलत है सही आंसर है 15.5 15.5 अब एक बार मैं पूरा स्क्रोल कर दूंगा पूरा कुशन कंप्रीड हो गया तो जो लोग रिकॉर्टे लेक्षर देखेंगे वो लोग लिख सके आ रहा वाले बेजिस में एक यह साइट रूल यह थेहरी वाले बेजिस में यह स्टेट्मेंन हमेशा बनाना है हर कुश्चन में अब यह पहले मैथर का स्टैप वन यह पहले मैथर का स्टैप बन अब पहले मैथर में स्टैप 2,3,4,5 आप नहीं लिखो तो भी चलेगा लिखो तो भी चलेगा लिखोगे तो नाइमवेस्ट होगा स्टैप 2,3,4,5 फर्स्ट मैंथर का फिर यह फर्स्ट मेंदर का step 6 यह फर्स्ट मेंदर का step 7 अब सेकंड मेंदर स्टार्ट हो गया step 1 a step 1 b step 1 c यह side rules यह theory वाले बेजिन ने लिगना side rules यह second method का step 2 यह second method का step 3 फिर यह third method ठीक है यहां दख लिखना है आप लोगों को यह option और complete हो गया यहां दख लिखना अच्छी तरह लिखोगे तो ज्यादा time तक याद रहेगा ओरली या सिर्फ वीडियो देखने ले कुछ नहीं होगा लिखो प्लीज जो भी डाउट हो मेरेको इस नंबर पर WhatsApp कर देना यह मेरा नंबर है इस नंबर पर SMS या WhatsApp कर देना जो भी आप लोगो डाउट हो मिल देने शुलियो मेरा